Hey guys, welcome to abhi techno. आज के इस वीडियो में हम एक्सप्लेन करने वाले हैं joji movie को, और लास्ट में इसकी एंडिंग भी एक्सप्लेन करेंगे क्योंकि इसकी एंडिंग थोड़ी सी अलग है, ओपन एंडेड है। बहुत से लोगों को समझ में नहीं आई कि joji के साथ एंडिंग में क्या हुआ, तो उसको भी इस वीडियो में हम एक्सप्लेन करने वाले हैं। इसलिए दोस्तों वीडियो को आप लास्ट तक पूरा देखिएगा। लेकिन वीडियो स्टार्ट करूँ उससे पहले आप इस ग्राफ को देखिए, लगभग 99% लोग जो वीडियो देखते हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते, तो यार सब्सक्राइब कर दीजिए अभी के अभी। तो इस मूवी का मेन कैरेक्टर है joji, जिसके दो भाई हैं जोमन और जेसन, और इसकी एक बहन है पिंसी। और जोमन जो है उसका बेटा है पोपी, और उसके पापा हैं तीनों के, तीनों भाइयों और एक बहन के जो पापा हैं उनके पास बहुत सारा पैसा है, बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट हैं वो, और उनके पास बहुत सारी ज़मीन है, लेकिन वो स्ट्रिक्ट बहुत हैं और किसी को भी थोड़ा भी पैसा नहीं देते हैं। अब मूवी की शुरुआत होती है तो हम देखते हैं कि इन तीनों के पिताजी जो कि पोपी के दादा हैं वो बहुत ज़्यादा फिजिकली मजबूत हैं, पुलअप्स कर रहे हैं जो हमसे भी नहीं हो पाते। अब वो बाथरूम में जाते हैं तब पोपी जाता है वहाँ पर और फ़ोन से ओटीपी ले लेता है। ओटीपी इसलिए लेता है कि उसे एक एयर गन मंगवानी होती है और शुरुआत में उसके पास एक एयर गन आ जाती है। अब एयर गन आपको नहीं पता हो तो बता दूँ, गन जैसी ही होती है लेकिन वो पास से बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होती है और चोट पहुँचा सकती है। ओरिजिनल गन जितना पावरफुल नहीं होती लेकिन चोट पहुँचा सकती है। अब वो यहाँ पर एयर गन ले लेता है और उसके साथ सेल्फियाँ लेने लगता है, पेड़ पर गोली चलाता है और घोड़े के ऊपर बंदूक तान कर एक सेल्फी भी लेता है। लेकिन वहाँ पर joji आ जाता है और उसे मार कर बंदूक ले लेता है और अपने पास रख लेता है। अब आगे मूवी में हमें joji के कैरेक्टर के बारे में पता चलता है, बिल्कुल ही आलसी है, कोई काम नहीं करता, बेरोज़गार है और उसने एक घोड़ा भी पाल रखा है और उसे वो आगे मूवी में बेच देता है और उसे इसके लिए 3 लाख रुपए मिलते हैं। वो कहाँ पे काम आएंगे वो मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगा। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि joji बिल्कुल भी काम नहीं करता, अपने पापा के पास जाता है पैसे मांगने के लिए, कोई डिलीवरी करने के लिए। अब वहाँ पर वो कहता है कि मुझे 2000 रुपये दीजिए, डीजल भरवाना है। तो उसके पापा दे देते हैं लेकिन थोड़ा चिल्ला के देते हैं, तो 2000 ले लेता है, उसमें 1500 का डीजल भरवाता है और 500 रुपये अपने पास रख लेता है, सिगरेट पीता है, ये सब करता है। अब आगे हम मूवी में देखते हैं कि एक जगह पर जहाँ से पानी आता है इनके घर में, वहाँ पर एक पंप फंस गया, वहाँ पर बहुत सारा कीचड़ था इसलिए अब वहाँ पर 3 लोग मिलकर भी उस पंप को नहीं निकल पाते। वहाँ पर जाते हैं joji के पिताजी, जो कि मैंने आपको बताया उनकी उम्र ज़्यादा है लेकिन बहुत ज़्यादा पावरफुल है। वो अपने अकेले हाथों से उस पंप को निकाल देते हैं खींच कर, लेकिन उसी जगह हम देखते हैं उन्हें एक स्ट्रोक आ जाता है। स्ट्रोक मतलब हार्ट अटैक जैसा ही होता है। अब उम्र ज़्यादा है, भले पावरफुल है लेकिन उम्र भी तो ज़्यादा है, इसलिए उन्हें एक हार्ट अटैक आ जाता है और पैरालाइज हो जाते हैं, वो हॉस्पिटल में बेड पर लेटे होते हैं। अब जिस हॉस्पिटल में joji के पिताजी होते हैं वहाँ के डॉक्टर्स ने हार मान ली होती है, कहते हैं कि अब ये नहीं बच सकते, बहुत सारी हमने ट्राई कर ली है। अब यहीं पर इन तीनों भाइयों का एक फ्रेंड भी होता है जिसका नाम होता है डॉक्टर फेलिस, वो एक डॉक्टर होता है। अब वो इन डॉक्टर के साथ बात करता है, उसकी बहुत ज़्यादा पहचान होती है, तो इसे बताते हैं कि अब तुम्हारे पिताजी नहीं बच सकते, बहुत मेहनत कर लिए। और यहाँ पर हम देखते हैं घर पर सब अपना प्लान बनाने लगे हैं, किस तरह से प्रॉपर्टी का बंटवारा करेंगे, कौन सी ज़मीन किसको मिलेगी। और एक ने तो घर लेने के लिए एडवांस भी दे दिया होता है। सबके सब लालची होते हैं इनके घर पे, लेकिन joji कुछ ज़्यादा ही लालची होता है।
अब वो सोच रहा होता है कि किस तरह से मेरे पिताजी मर जाए। अब यहाँ पर डॉक्टर्स एक फाइनल सुझाव बताते हैं कि हमें इनकी एक सर्जरी करनी पड़ेगी जिसमें दस पंद्रह लाख का खर्चा आएगा। अब ये तो अमीर हैं ही, इसलिए कहते हैं कर दीजिए आप, ये भी ट्राई कर लेते हैं। लेकिन सर्जरी के बाद हम देखते हैं कि joji के पिताजी एकदम ठीक होने लगे हैं, हाथ पैर हिलाने लगे हैं, उनका पैरालिसिस धीरे धीरे जा रहा है। अब यहाँ पर सबके सब डरने लगते हैं क्योंकि इनका प्लान जो है चौपट हो जाएगा। जैसे ही अगर वो ठीक हो गए तो पैसे तो इनको मिलेंगे नहीं, और चेक पर साइन भी करने लगते हैं। हम देखते हैं कि चेक पर भी साइन कर रहे हैं इनके पिताजी। तो अब सबके प्लान चौपट होने लगते हैं। पिताजी से एक छोटा लड़का जो है जेसन, वो बात भी करता है कि मुझे पैसे दे दीजिए, हमने घर के लिए बुक कर लिया है। तो कहता नहीं, पैसे तो नहीं मिलेंगे, और ये पंखा थोड़ा आवाज़ करता है, यहाँ पर ऐसे फिट करवा दो। तो आप देख सकते हैं कि किस तरह से सबके सब चाहते हैं कि जो पिताजी हैं उनकी मृत्यु हो जाए। अब joji ज़्यादा वेट नहीं कर सकता, इसलिए वो जो पिताजी की दवाइयाँ होती है उसे चेंज कर देता है। अब एक दो दिन में नहीं, लेकिन एक दो हफ्ते में असर दिखाती है वो दवाइयाँ, और चेंज करने से उसके पिताजी की मृत्यु हो जाती है। अब पूरे गांव में ये बातचीत होने लगती है कि इसके पिताजी तो ठीक हो रहे थे अभी, और अचानक मृत्यु कैसे हो गई। और ये लोग उल्टा ऑटोप्सी यानी कि उस पोस्टमार्टम जो होता है वो भी नहीं करवाते, सीधा ज़मीन में दफना देते हैं। तो इस बात से गांव वाले और थोड़ा ज़्यादा डाउट करने लगते हैं इनके परिवार के ऊपर, और पूरे गांव में इन सब चीज़ों की बातें होने लगती है। अब इन सब के बीच में इनका जो बड़ा भाई होता है जोमोन, उसकी एक तो पत्नी छोड़ के चली गई होती है, वो शराब बहुत ज़्यादा पीता है। उसका एक बेटा भी होता है पोपी, वो थोड़ा सही होता है दिमाग का। लेकिन यहाँ पर हम देखते हैं जोमोन किसी की इज्जत नहीं करता। अब इसके पिताजी की मृत्यु होती है, उसके बाद फटाकड़े फुड़वाता है। और जो चर्च से जो पादरी आता है, पादरी आपको पता होगा जो पुजारी होता है मंदिर में, वैसे पादरी होता है चर्च में, उसकी भी इज्जत नहीं करता, उसके खाने में अंडे दिलवा देता है। अब वो खाना नहीं खाते, सीधा चले जाते हैं। हम देख सकते हैं कि जोमोन थोड़ा अलग मानसिक प्रकृति का है, लेकिन उसे अब जो जो joji जो है उसके ऊपर डाउट होने लगता है, क्योंकि उसे एक joji के दोस्त ने कहा था कि जब पिताजी की मृत्यु हुई तब तुम्हारे जो joji है वो उस तालाब के पास से आ रहा था जहाँ पर मछलियाँ नहीं हैं, और वहाँ पर ये फिशिंग करने गया था। तो यहाँ पर अब जो जोमोन है उसको डाउट होने लगा है joji के ऊपर। अब एक रात को हम देखते हैं joji उसी तालाब के पास वापस जाता है। अब यहाँ पर हमें एक्चुअली में दिखाया जाता है कि जो दवाइयाँ होती हैं उसके जो सारे सबूत हैं वो उस तालाब के एक ईंट के अंदर रखे हुए हैं। अब यहाँ पर joji जो होता है उसे एक तो पहले दवाइयों को पीस देता है, फिर उसी तालाब में डाल देता है। और जो कागज़ होता है, प्रिस्क्रिप्शन होता है दवाइयों का, जो जहर होती है एक्चुअली में जिससे इसके पिताजी की मृत्यु हुई है, उसे जला देता है। अब जलाते जलाते हम देखते हैं वहाँ पर घास में आग लग जाती है। घास की वजह से तालाब के ऊपर एक नेट होती है वो भी जल जाती है। अब यहाँ पर joji तो भाग जाता है, किसी की नज़र में नहीं आता, लेकिन उसका जो बड़ा भाई है जोमोन, उसे डाउट हो जाता है। कहता है कि ये साला बिजली से तो नहीं हुआ है, किसी ने आग लगाई है। अब यहाँ पर वो joji से पूछता है, joji कहता है कि नहीं मैं तो नहर के पास, यहाँ पर तालाब के पास नहीं आता सिगरेट पीने, अपने नहर के पास आराम से पीता हूँ सिगरेट, यहाँ पर नहीं आता। अब यहाँ पर वो लेके जाता है उसी joji के फ्रेंड के पास जिसने बताया होता है कि यह तालाब के पास से आया था। अब वहाँ पर हम देखते हैं कि उसका दोस्त जो होता है वो भाग जाता है।
ये धमकाता है joji कि मार डालूंगा तुझे आज, यहाँ से भाग जा। वो भाग जाता है। अब यहाँ पर जोमन को असली में डाउट हो जाता है। अब वो कहता है कि तुमने ही पिताजी के वो मर्डर किया है। अब यहाँ पर joji पहले समझ जाता है कि अब मेरा बचने का कोई रास्ता नहीं है। अब यहाँ पर वो हैंड गन लेके आया होता है। हैंड गन मतलब वो जो फायर वाली गन थी, जो मैंने आपको शुरुआत में बताया था कि पॉपी ने खरीदी थी, जोमन के बेटे ने, जिससे मार कर रख ली थी joji ने। अब वो चला देता है गोली, दो तीन गले में मारता है, खून निकलने लगता है। देखिए मरते नहीं है इसे, लेकिन चोट तो पहुँचती है पास से, दूर से कुछ नहीं होता लेकिन पास से चोट पहुँचती है। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि गन से तो कुछ नहीं होता, लेकिन वहाँ पर एक बॉम्ब भी रखा होता है। बॉम्ब कहाँ से आया ये कुछ हमको एक्सप्लेन नहीं किया गया है। वो बॉम्ब फोड़ देता है और जोमन की मृत्यु हो जाती है। और सारा का सारा जो इल्ज़ाम होता है joji अपने दोस्त के ऊपर लगा देता है। कहता है कि मैं तो आ रहा था स्कूटर से, देखा वहाँ पर हमने देखा कि किसी ने बॉम्ब फेंका, नाम नहीं लेता कि मेरे दोस्त ने फेंका, लेकिन किसी ने फेंका था। अब एक और बात आपको बताना भूल गया कि बिंसी को एक्चुअली में पता होता है कि joji ही उसके पिताजी की दवाइयाँ बदल रहा है, और उल्टा बिंसी इसका साथ भी देती है, क्योंकि ये भी चाहती थी कि हाँ इनकी मृत्यु हो जाए तो हम नया घर ले पाएँ, कुछ और काम भी कर पाएँ। अब यहाँ पर बिंसी को ये नहीं पता होता लेकिन कि वो जोमन को भी मार डालेगा। वो पूछता है कि क्या तुमने ही जोमन को मारा, तो joji साफ इनकार कर देता है, कहता है नहीं मैंने पिताजी को ही मारा था खाली, इनको नहीं मारा है। अब joji के उस दोस्त को गिरफ्तार कर लेती है जिसके ऊपर डाउट होता है पुलिस को कि हाँ इसने बॉम्ब फेंका होगा, लेकिन वहाँ पर वो कहता है कि एक्चुअली में मैं तो भाग गया था, joji नहीं मारा होगा। अब यहाँ पर एक्चुअली में जोमन की जो डेड बॉडी है उसका पोस्टमार्टम हो जाता है और यहाँ पर उन्हें फायर गन मिलती है। फायर गन मतलब जो हवा में गोली चलाई जाती है उसकी कुछ बुलेट देखने को मिलती है। अब यहाँ पर जो जोमन का बेटा होता है पोपी, उसे डाउट होता है कि मैंने गन तो joji को दे दी थी। अब वो वहाँ से पेड़ में जाता है, पेड़ में जहाँ उसने शुरुआत में गोलियाँ चलाई थी वो गोलियाँ निकाल के लाता है और पूरे परिवार को बता देता है कि joji नहीं मारा होगा क्योंकि मैंने गन तो इसी को दे दी थी और बुलेट भी मैं लेके आया हूँ सैंपल के लिए और ये हम पुलिस को दे देंगे। अब joji वहाँ पर आ जाता है परिवार के बीच में और कहता है कि मैंने नहीं मारा है, आपको जो करना है कर लीजिए, बताना है तो बता दीजिए पुलिस को, लेकिन मैंने नहीं मारा है। लेकिन बाद में वो जो बहन होती है बिंसी, वो कहती है कि अब बता दो, बहुत ज़्यादा हो गया। तो अब joji जो होता है वो अपने छोटे भाई, बड़े भाई मतलब जेसन, उसको बाहर बुलाता है और कहता है कि हाँ मैंने ही दोनों को मारा है, लेकिन अगर मेरा नाम लिया पुलिस के सामने तो मैं बता दूंगा कि बिंसी भी मेरे साथ शामिल थी। और वो जो तीन लाख रुपए होते हैं दोस्तों जो उसने घोड़े बेच के कमाए थे वो भी उसने जेसन को दे दिया था। तो वो धमकाता है कि हाँ मैं पुलिस को ये भी बता दूंगा कि आप भी मेरे साथ शामिल थे और आपने तीन लाख रुपए मुझसे लिए भी थे। अब जेसन यहाँ पर डरता नहीं है और कह देता है कि मैं तुम्हारा साथ बिल्कुल भी नहीं देने वाला, भले बिंसी भी जेल में जाए या तुम भी जाओ, लेकिन मैं पुलिस को ये बता दूंगा कि हाँ तुमने ही दोनों को मारा है। लेकिन यहाँ पर हम देखते हैं पुलिस आ रही होती है, उसी टाइम हम देखते हैं कि joji जो होता है वो अपने कमरे में जाता है और जो फायर गन होती है जो हवा में गोली चलाते हैं वो अपने ऊपर चला लेता है। पहले गूगल करता है कि शरीर का सबसे वीकेस्ट पार्ट कौन सा है, कि ज़्यादा चोट ना आए शरीर मतलब स्कल का सर्च किया था उसने एक्चुअली में, सॉरी सॉरी। तो अब स्कल के उसी पार्ट पर वो गोली चला लेता है, कंधा ये गले के पीछे ही होगा कहीं पे, क्योंकि पट्टी से तो वही दिखता है लास्ट के फाइनल वाले शॉट में। अब यहाँ पर उसे हॉस्पिटल में ले जाया जाता है और वो एक्टिंग कर रहा होता है पैरालाइज होने की। अब यहाँ पर पुलिस वहाँ पे आती है, डी वाई एस पी आते हैं, पूछते कि अगर तुम ठीक हो तो एक पलक झपकाओ और हमें देख सकते हो कि एक पलक झपकाओ, तो वो एक पलक झपका देता है। लेकिन उसके बाद में पुलिस पूछती है कि अगर तुम कन्फेस करना चाहते हो, कन्फेस मतलब कि तुमने ही मर्डर किया है ऐसा बताना चाहते हो, कबूल करना चाहते हो, तो वापस एक पलक झपकाओ। वो झपकाता ही नहीं है क्योंकि उसे पता है कि अगर यहाँ पर मैंने पलक झपकाई तो पुलिस मुझे जेल में डाल देगी, इसलिए वो वहाँ पर पलक नहीं झपकाता और वहीं पे मूवी की एंडिंग कर दी जाती है। एक्चुअली में हमें एंडिंग दिखाया नहीं गया है, लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ कि joji यहाँ पर शायद बच जाएगा या फिर उसे बहुत सारा टाइम मिल जाएगा। अब joji यहाँ पर एक्चुअली में कन्फेस करने वाला नहीं है क्योंकि वो ठीक है, लेकिन वो एक्टिंग कर रहा है पुलिस के सामने और डॉक्टर्स के सामने कि वो उसकी हालत बिगड़ी हुई है, वो पैरालाइज है, इसलिए वो इस हालत में नहीं है कि कुछ भी कबूलनामा दे सके, इसलिए उसे बहुत सारा टाइम मिल जाएगा कि उसने ही मर्डर किया है, क्योंकि पुलिस के पास कोई सबूत नहीं है, ना ही किसी ने देखा है मारते हुए किसी को। और यहाँ पर मेरे हिसाब से इसका जो बड़ा भाई था जेसन, वो भी पुलिस को नहीं बताएगा क्योंकि वो भी जानता है कि बिंसी फंस जाएगी और मैं भी फंस जाऊँगा जो मैंने 3 लाख रुपए लिए। तो इसलिए यहाँ पर joji लास्ट में शायद जीत जाता है। अगर जेसन बता भी देता है तो भी joji को शायद नहीं दे सकते क्योंकि पुलिस के पास कोई भी सबूत नहीं है और ना ही किसी ने देखा है। तो दोस्तों ये था मेरा आज का वीडियो। अगर आपको पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए, और हाँ अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, व्हाट्सएप, टेलीग्राम जहाँ भी करना है वहाँ कीजिए। और हाँ, थैंक्स फॉर वॉचिंग।